Hello guys, welcome to Biology Explain. आज बात करेंगे AMRU की atal medical research university जो कि आपकी मंडी में है। उसने एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज कर दिए गए हैं bsc nursing के। मतलब कि आपको अगर आपको हिमाचल में कहीं भी एडमिशन लेना है, गवर्नमेंट या प्राइवेट में, तो आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना कंपलसरी है। इसी के बेस पर आपको इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज जो शिमला में आपको वो मिलेगा, या लाल बहादुर शास्त्री मेडिकल कॉलेज जो आपकी मंडी में है आपको वो अलॉट होगा। मतलब कि आपको यही एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा जब आपको कोई मेडिकल कॉलेज अलॉट होगा bsc nursing के लिए। तो मैं आज को आपको आज प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है bsc nursing का। तो चलो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, आपको गूगल पे आना है और यहाँ पर टाइप करना है AMRU atal medical research university, इस पर टाइप कर देना है। सबसे पहला ऑप्शन आ रहा होगा atal medical research university, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करना, इस तरह से स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आ रहा होगा click here for apply bsc nursing code 2024-25। इस पे क्लिक करने के बाद आपको ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आ जाएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना नाम डालना है। यहाँ पर नाम डालना है, जो आपके टेंथ क्लास की मार्कशीट में नाम है आपको वही नाम को आपको यहाँ पे डालना है। जैसे मेरा नाम है शारवान शर्मा, तो मैंने अपना नाम डाल दिया यहाँ पर शारवान शर्मा। फादर नाम राज शर्मा, मैंने राज शर्मा डाल दिया यहाँ पे। फिर ईमेल एड्रेस, आपकी जो भी ईमेल हो, जो भी आपके पास प्रेजेंट में ईमेल हो, आपको वही ईमेल डालनी है, क्योंकि वही ईमेल आपकी वेरीफाइड होगी। तो मैंने ईमेल डाल दिया अपनी। फिर क्या है, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना, जो भी आपका मोबाइल नंबर हो। जैसे मेरा मोबाइल नंबर ये है, ये मोबाइल नंबर। अब क्या करना है, यहाँ पर आपको ये कैचअप कोड डालना है। तो यहाँ पे क्या है, इसको डालना है, ये यहाँ पे कैप्चा डाल दिया आपने। तो इसके बाद क्या करना है, आपको इसको वेरीफाई कर देना है। हम्म, हम्म, ये हो गया हमारा, ये कैप्चा हो गया। अब इसको क्या करना है, हमें पहले हमें ईमेल को वेरीफाई करना है, फिर रजिस्ट्रेशन करना है। ईमेल को वेरीफाई करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्या होगा, जो आपके पास क्या है, एक ओटीपी आपके ईमेल पर जनरेट हो जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है और उसको डालने के बाद क्या करना है, यहाँ पर आपको वेरीफाई करना है। तो एक बार चेक कर लेते हैं क्या ओटीपी आया है हमारे ईमेल पे। ईमेल पे हमारे पे ओटीपी आया है eight zero one, eight zero one और 801। ये हमारा ओटीपी आ गया, हमने इसे वेरीफाई कर दिया, सक्सेसफुली हो गया। अब क्या होगा, इसके बाद आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन कर देना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद क्या होगा, रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा आपका। सक्सेसफुल होने के बाद क्या होगा, आपको इस तरह से आपका एप्लीकेशन फॉर्म खुलना शुरू हो जाएगा। मतलब आपको एप्लीकेशन फॉर्म में कहीं पर्सनल इन्फॉर्मेशन दिखेगी, कहीं टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट की डिटेल होगी, एग्जाम सेंटर सिलेक्शन होगा, एंट्रेंस एग्जाम डिटेल होगी। जैसे ही आप एप्लीकेशन फॉर्म ओपन करेंगे तो आपको काफ़ी सारी डिटेल दिखनी शुरू हो जाएंगी, जिससे पर्सनल इन्फॉर्मेशन, ट्वेल्थ की मार्कशीट की इन्फॉर्मेशन, एग्जाम सेंटर सिलेक्शन, मतलब आपको अपना एग्जाम सेंटर कहाँ रखना चाहते हो, entrance exam detail, document detail और पेमेंट डिटेल, ये सारे आपको दिखने शुरू हो जाएगा। तो अब क्या करना है हमको, सबसे पहले हमें क्या करना है, इस पर क्लिक करके I agreed करने के बाद हमको आगे बढ़ लेना है। हमें सारी गाइडलाइंस देख लेनी है कि हमें क्या-क्या चीज़ों की जरूरत है और क्या-क्या हमें प्रोसेस फॉलो करने हैं इसमें। इसको देखने के बाद हमें आई रीड एंड एग्रीड करने के बाद आपको कुछ एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ इस तरह का दिखना शुरू हो जाएगा। इसमें आपको क्या करना है, अपनी पर्सनल डिटेल डालनी है। तो आपने अपना नाम तो डाल दिया था रजिस्ट्रेशन में, अपने फादर का नाम डाल दिया था, तो अब क्या डालना है आपको, मदर्स नेम डालना है, एज डालनी है, सिग्नेचर डालना है, अपना अपना फोटो अपलोड करना है, अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, आपकी मदर लैंग्वेज क्या है और आपकी कंट्री क्या है, सिटी क्या है, तहसील क्या है, विलेज क्या है, कंट्री क्या है, ये सब आपको फिल करने हैं इसमें। तो आपको अपनी पूरी पर्सनल इन्फॉर्मेशन देनी है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, आपका मदर नेम क्या है वो आपको यहाँ पे डालना है। तो मैं अपनी मदर का नाम डाल देता हूँ रैंडम कोई भी। अब क्या करना है, आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ हो आपको यहाँ पे डाल देना है। ये मैं अपनी डाल देता हूँ, ठीक है। अब क्या करते हैं, आपको यहाँ पे अपने सिग्नेचर अपलोड करने हैं। जो भी आपके सिग्नेचर हो आपको सही से व्हाइट शीट पे सिग्नेचर करने के बाद आपने यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड कर देने हैं। अपना फोटो अपलोड कर देना है यहाँ पर। यहाँ पे अपना अल्टरनेट मोबाइल नंबर डालो मत डालो कोई बात नहीं है, वैसे डाल दो तो ज़्यादा अच्छा है। अपने मदर फादर का नंबर डाल देना है यहाँ पर। अपना मैरिटल स्टेटस डालना है, आप मैरिड हो अनमैरिड हो तो यहाँ पर मैरिड स्टेटस डाल देना है। आप अनमैरिड ही होगे क्योंकि ट्वेल्थ के बाद अप्लाई कर रहे हो तो आप सिंगल डाल देना है यहाँ पर, ठीक है। मदर टंग डाल देना जो भी आपके है, हिंदी, ठीक है। आप जेंडर क्या है, bsc nursing का अप्लाई करो तो मेनली फीमेल ही होंगे सब बच्चे, तो अपना कॉरस्पॉन्डिंग एड्रेस डाल देना है और परमानेंट एड्रेस। बहुतों का क्या होता है, कॉरस्पॉन्डिंग और परमानेंट एड्रेस सेम ही होता है, तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर एज सेम एज एबव वाले पे क्लिक कर देना है, तो आपके दोनों क्या होंगे, फिल हो जाएंगे। तो मैं इसमें बता देता हूँ, मैं अपने डाल देता हूँ कुछ भी रैंडम एड्रेस, ठीक है। ऐसी मैं कोई रैंडम एड्रेस डाल दिया है और यहाँ पर अपना पिन कोड डाल देना है। यहाँ पे अपना कंट्री सेलेक्ट करनी है, यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, आप किस स्टेट से हैं, तो मैं अपना स्टेट डाल देता हूँ, क्या हिमाचल डाल देता हूँ रैंडम, क्योंकि हिमाचल के बच्चों को अप्लाई करना है इसमें। अदर स्टूडेंट को आप अगर अप्लाई भी करेंगे तो उनको प्राइवेट कॉलेज अलॉट होगा, गवर्नमेंट कॉलेज तो अलॉट होगा नहीं, ओनली हिमाचल के बच्चे इसको इस एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो हाँ, मैंने हिमाचल प्रदेश डाल दिया और फिर बोला उसने सिटी कौन सी, मैंने मंडी डाल देता हूँ, मंडी, और डिस्ट्रिक्ट डाल देते हैं, मंडी हो गया, और तहसील कुछ भी डाल दो, जो भी आपकी तहसील हो, मुझे पता नहीं है मंडी की तहसील कौन सी है, फिर मैं डाल देता। विलेज डाल दो कोई भी रैंडम, जो भी आपका विलेज हो, आप जिस भी विलेज से बिलोंग करते हो आप वो विलेज डाल दो। पोस्ट ऑफिस डाल दो, जो भी आपका नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस हो वो पोस्ट ऑफिस डाल दो। फिर उसके बाद क्या करना है, जैसे ही आपने फिल करने के बाद, मैं आपको बता देता हूँ कि आपको फिल करने के बाद यहाँ पर करने क्या करना है, सेम एज अब डाल देना है, तो ये आपको अपने आप फिल हुआ मिल जाएगा। ये इन्फॉर्मेशन देने के बाद आपको डोमिसाइल, जो इस भी आपके जिस भी सिटी का डोमिसाइल हो, मतलब जिस भी स्टेट का डोमिसाइल हो, अगर आप हिमाचल के हो, मेनली आप हिमाचल के स्टूडेंट होगे तो आपको हिमाचल में किस सिटी का डोमिसाइल है आपका, जैसे आपने डाला कहाँ से कि हिमाचल, हिमाचल सेलेक्ट कर लिया। नेशनलिटी क्या है आपकी, इंडिया।
नेशनलिटी क्या है? इंडिया, इंडियन। नेशनलिटी क्या डाल दी? इंडियन। फिर क्या है आपका मोबाइल नंबर तो है ही, आधार कार्ड नंबर आप डालो मत डालो कोई बात नहीं है, अगर डाल दो तो बहुत अच्छा रहेगा। उसके बाद रिलीजियस डाल दो अपना क्या है, हिंदू। अदर लैंग्वेज डाल दीजिए अपनी, जो भी आपको अगर उर्दू आती हो उर्दू डाल दो, या हिमाचली आती हो आप हिमाचली डाल दो, जो भी अदर लैंग्वेज है वो आपकी वो डाल सकते हो, इसमें कोई वो नहीं। अगर नहीं भी डालो तो कोई भी दिक्कत नहीं है इसको। एडमिशन कोटा, आप हिमाचल का कोटा है या मैनेजमेंट कोटे से लेना चाहते हो तो मैनेजमेंट कोटा, या हिमाचल कोटे से लेना चाहते हो तो हिमाचल कोटा। तो आप क्या है, कैटेगरी क्या है आपकी, जनरल है, S C, S T, O B C है, जनरल, तो आप डाल सकते हैं इसमें से जनरल सेलेक्ट कर लो। अब इसके बाद bonafide domicile of Himachal, yes या नो। आप हिमाचल के स्टूडेंट हो तो आपको येस करना पड़ेगा। आप इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हो या फिजिकली चैलेंज हो या फ्रीडम फाइटर हो, वार्ड ऑफ डिफेंस पर्सन हो या एक्स सर्विसमैन हो या ऑर्फन ऑफ हिमाचल प्रदेश हो या कुछ नहीं हो, तो आपने डाल दिया। आप इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हो तो आप इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन में क्लिक कर देना। अगर आप फिजिकल चैलेंज हो तो आप फिजिकल चैलेंज पर डाल देना। फ्रीडम फाइटर हैं तो फ्रीडम फाइटर पर डालने के बाद आपको क्या कर देना, आगे बढ़ देना। ये सारी डिटेल फिल करने के बाद आपको क्या करना है, आपको सेव नेक्स्ट करना है। आप एक बार चेक कर लेना कि आपकी डिटेल्स कैसी फिल हुई है। मैंने रैंडम ही सब चीज़ें फिल करी हैं इसमें। आप अपनी चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से फिल करना है, कोई भी चीज़ गलती नहीं होनी चाहिए एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर। तो हमको क्या करना है, अब नेक्स्ट कर देना है सब कुछ चीज़ को फिल करने के बाद, ठीक है। हमने ऐसे ही रैंडम डाल दिया है, मदर लैंग्वेज ये सब चीज़ चेक कर लेना है एक बार सबको चेक करने की। सेव नेक्स्ट करने के बाद आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट की डिटेल फिल करनी है। इसके अंदर आपको सबसे पहले क्या हुआ, परसेंटेज सिस्टम लिख दिखा होगा, तो उसके नीचे लिख रहा होगा टोटल मार्क्स ऑब्टेन। आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट में कितने मार्क्स ऑब्टेन हुए टोटल में से, तो मान लीजिए आपको 345 मार्क्स ऑब्टेन हुए 500 में से, तो आप लिख सकते हैं इसमें। तो आपका क्या होगा, यहाँ पे परसेंटेज लिख कर आ जाएगी। अगर आपका ग्रेडिंग सिस्टम है तो आपको यहाँ पे ग्रेडिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग लिख देना, ठीक है। अब आपका बोर्ड कौन सा है, आप किस बोर्ड, किस ईयर में किस बोर्ड से पास हुए हो, तो ईयर ऑफ पासिंग लिख देते हैं हम, 2024 लिख देते हैं। अब बोर्ड क्या है, हम आपका हिमाचल बोर्ड है, तो हमने हिमाचल बोर्ड लिख दिया। आपका रोल नंबर क्या है, हम रैंडम कोई भी रोल नंबर लिख देते हैं। जब आप स्ट्रीम साइंस को क्लिक करेंगे तो उसके बाद क्या होगा, आपको मार्क्स डिटेल फिल करने होंगे। तो मार्क्स डिटेल में आपको क्या डालना है उसको बताता हूँ मैं आपको। तो आपको ये मार्क्स डिटेल है, यहाँ पे सब शो होने लग जाएगा। इंग्लिश के मार्क्स फिल करने हैं आपको, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायोलॉजी के। तो आपको टोटल मार्क्स क्या है, जैसे आपका 100 का पेपर हुआ उसमें से आपके 75 मार्क्स आए, तो आपके यहाँ पे 75 लिख देना है। और आपका पेपर कितने का था, 100 का था इंग्लिश का, तो आपको ये लिख देना है। आपके फिजिक्स कितने के आया, कितने ऑब्टेंड हुए, मानते हैं 85 हुए, और कितने में से, 100 में से। तो इस तरह से आपको सबको फिल करना है। मैं रैंडम फिल कर देता हूँ आपको, आपको अपनी मार्कशीट देख के फिल करना है सबको। इस तरह से आपकी पूरी टोटल परसेंटेज आपको शो हो जाएगी यहाँ पे, जैसे 76 बन के आ रही है इसकी, और अपने स्कूल का नाम डाल देना है, कोई भी स्कूल जो भी होगा आपका, कोई भी रैंडम मैं तो ऐसे ही डाल देता हूँ। तो आपका जो पर्टिकुलर स्कूल हो आपको वही नाम डालना है, आपके जिस भी स्कूल से आप पास आउट हुए हो आपको वही स्कूल का नाम डालना है यहाँ पर। और जहाँ जहाँ पर आपका स्कूल हो उसका प्लेस डालना है, जैसे आपका मंडी में तो मंडी डालना है, शिमला में है तो शिमला डालना है, जो भी हो वो आपको यहाँ पे डालना है प्लेस, ठीक है। आपको क्या करना है, मैं डाल देता हूँ यहाँ मंडी।
अब क्या करना है, आपको लोकेशन फिल करनी है, आपको एग्जाम सेंटर कहाँ रखना है, वो एग्जाम सेंटर वहाँ रखना है जो आपके नज़दीकी हो, जिससे आप इजीली जा सकें। तो हम एग्जाम सेंटर चॉइस कर लेते हैं कि आपको एग्जाम सेंटर कौन सा रखना है, तो हम डाल देते हैं, हम मंडी डाल देते हैं। ये हमारा एग्जाम सेंटर हो गया, ठीक है। अब क्या करना है हमें, इसके बाद क्या करना है, सेव नेक्स्ट कर देना है। सेव नेक्स्ट करने के बाद आपको क्या होगा, एंट्रेंस एग्जाम की डिटेल डालनी है। यहाँ पर आपको BSc nursing का, हाँ आप क्लिक कर देना है येस, आपको फिर सेव कर देना है। फिर आपको क्या करना है, सेव नेक्स्ट कर देना है। सेव नेक्स्ट करने के बाद आपको क्या करना है, अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। जो मेन मेन आप डॉक्यूमेंट्स है आपको अपलोड वही करने हैं, जैसे आपका जो इंपॉर्टेंट है बोनीफाइड ऑफ हिमाचल आपको अपलोड करना है, एड्रेस प्रूफ अपलोड करना है, एड्रेस प्रूफ में अपना आधार कार्ड अपलोड कर देना। फिर इसके नीचे आते हैं, आपको क्या करना है, photo ID applicant with carry with examination hall, मतलब जो भी आपको आईडी प्रूफ कैरी करोगे उस को आपको पहले ही अपलोड कर देना है। जैसे आपको आधार कार्ड अपलोड कर देना, उसी आधार कार्ड को अपने एग्जाम सेंटर पर ले जाना। टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी है, ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी है। अगर आप अदर कैटेगरी से किसी और कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो ऐसे आपको ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है। अगर नहीं हो तो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट आपको अपलोड नहीं करना है। अगर आप बीपीएल से बिलोंग करते हो तो आप बीपीएल सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है। अगर आप फिजिकली डिसेबल हो तो पीएस सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है। इस तरह से जो भी आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो आपको उस कैटेगरी का आपको सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है, ठीक है। उसके बाद क्या कर देना है, यहाँ पर सेव नेक्स्ट कर देना है। और सेव नेक्स्ट, सेव नेक्स्ट करने के बाद आपका क्या होगा, पेमेंट मोड आ जाएगा। पेमेंट मोड मैं फिल नहीं कर सकता, फिर ना मेरा ही एप्लीकेशन फॉर्म फिल हो जाएगा इसका BSc nursing का। तो मैं आपको बता दूं कि आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है बहुत अच्छी तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। आपको दो दो तीन तीन बार चेक कर लेना है पीछे जाके कि हाँ कोई मिस्टेक तो नहीं है, जिससे आपका एडमिट कार्ड आ सके। अगर आप कोई भी मिस्टेक करते हो तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और आपका एडमिट कार्ड नहीं आ पाएगा। इसलिए मैं कहता हूं कि आपको कोई दिक्कत हो या कोई परेशानी हो रही हो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने में तो आप मुझसे पूछ सकते हो। प्रिपरेशन से रिलेटेड आपको कोई भी क्वेरी आ रही हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। मैं अपना व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और अपने WhatsApp group का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे आप मुझसे इजीली कॉन्टैक्ट कर सके। ठीक है, thank you, have a nice day.